बिल्कुल आपको जड़ से खत्म होगा। ये मेरा दावा है कि ये दवाई बिल्कुल आपको कारगर साबित होने वाली है दोस्तों। लाठी का काम करेंगे दोस्तों, वो ऊपर आएंगे तो वो लाठी का काम करेंगे, उसके मार मार के चीत कर देंगे दोस्तों। तो इसलिए मैं बताया, एक को उखाड़ेंगे दस पैदा होते हैं। इंसान का अंदर में जैसे कैंसर होते हैं ना, इसी प्रकार से ये किसानों के लिए कैंसर है, जो कि पूरे फसल को बर्बाद करने में चूक नहीं करती है दोस्तों। तो किसान भाइयों, मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं कि 2005 या 2004 में ये मेरे खेतों में नहीं हुआ करते थे। ये पूरे खेत में आज फैल चुकी है, इसका नतीजा आप देख रहे हैं दोस्तों। अपन व्यक्ति मेरा दोस्त है, वो बोला कि यार मैं यूपी से हूँ, मेरे पूरे खेतों में जो है कि ये फैल चुके थे। तो एक ऐसा ट्रिक बताया जो कि आपको समक्ष रखने वाला हूँ दोस्तों। तो ये ट्रिक अपनाएंगे तो एकदम पक्का है कि आप अपने खेतों से motha को जड़ से ख़त्म कर सकते हैं हंड्रेड परसेंट। तो चलिए इसको इसको जड़ से नष्ट करने के लिए कुछ मैं ट्रिक लेके आया हूँ, जो कि आपको वीडियो पर बने रहेंगे और तो ही आप जानकारी पाओगे, नहीं तो फिर अगर आप बीच में से जाओगे तो पूरी जानकारी आपको प्राप्त नहीं होगी।
KisaanTube।
नमस्कार किसान भाई, आप सभी का स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल KisaanTube में। देखिए, देखने में तो बहुत ही खूबसूरत लगते हैं ये, लगता है कि गुलदस्ते में ले आकर इसे सजा दूं, लेकिन सजा के यह सबसे बड़ा दुश्मन किसानों का है। एक को उखाड़ेंगे दस पैदा होते हैं, अपना पूरा परिवार और गोष्ठी लेके हाजिर हो जाते हैं। कई ब्रांच है इसके, ये नीचे जड़ वाला मेन ब्रांच, उसके बाद सेकेंड ब्रांच, उसके बाद देखिए दुनिया भर का ब्रांच है जो अपना छोड़ जाते हैं ज़मीन के अंदर में। तो इसके साथ में एक के साथ में तीन, तीन से चार, मतलब ये लगता है ग्रोथ प्लान के जैसे, जो कि ये एक को खरीदो, तीसरे को जोड़ो, तो चौथे को जोड़ो, उसी प्रकार से ये एक के साथ दूसरे जोड़ते जाते हैं। या आप अपना अंडा पोठी बच्चा लेके हाजिर हो जाते हैं। इसको किसी भी प्रकार से जोताई करे या खुरपी चलाए या हाथ से उपाड़े, ये कोई तरीका से उखाड़ने वाली नहीं है, जाने वाली नहीं है। ये सबसे हरामी घास है दोस्तों। तो दोस्तों, ये अगर आपका खेतों में यदि आ जाते हैं तो ये इंसान का अंदर में जैसे कैंसर होते हैं ना, इसी प्रकार से ये किसानों के लिए कैंसर है, जो कि पूरे फसल को बर्बाद करने में चूक नहीं करती है दोस्तों। न अस्सी परसेंट फसल को बर्बाद करती है, हमको बीस परसेंट मिल पाते हैं दोस्तों। तो ये जो है फसल को तो नष्ट करती ही है। बार बार आपको जो है कुदाली और खुरपी सब समय आपको लगे रहने पड़ेंगे खेतों में, फिर भी इसका सफाया नहीं होता है। आप कोई भी सब्जी का चाष करें या कोई भी बागवानी करें, कुछ भी अगर किसी प्रकार से ये अगर खेतों में आ जाते हैं दोस्तों, तो ये जड़ से नष्ट नहीं होते। तो चलिए इसको इसको जड़ से नष्ट करने के लिए कुछ मैं ट्रिक लेके आया हूँ, जो कि आपको वीडियो पर बने रहेंगे और तो ही आप जानकारी पाओगे, नहीं तो फिर अगर आप बीच में से जाओगे तो पूरी जानकारी आपको प्राप्त नहीं होगी, जिसके लिए मुझे खेद है दोस्तों। आप पूरे वीडियो बने रहे। अगर यदि आप वीडियो में नए आए हैं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें, कमेंट करें। अगर शेयर करेंगे तो दूसरे भी किसान ये ट्रिक अपना पाएंगे, अन्यथा जो जहां है वहीं पर पड़े रहेंगे दोस्तों। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
और इसके बारे में फुल जानकारी प्राप्त करते हैं। तो किसान भाइयों, मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं कि 2005 या 2004 में ये मेरे खेतों में नहीं हुआ करते थे, एक भी motha ghas का प्रकोप नहीं था दोस्तों। मैं सिर्फ बरसात में ही किया करता था। गर्मी के दिनों में मैंने चाष शुरू कर दिए तो ज़्यादा रोटोवीटर का इस्तेमाल मैंने किया और यह ज़्यादा मात्रा में पानी का, का सिंचाई किया। सिंचाई करने के बाद एक का दुका नजर आने लगे तो मैं इसके ऊपर ध्यान नहीं दिया और एक पौधा में दो या तीन ब्रांच होने के कारण, चार ब्रांच होने के कारण ये जो रोटोवीटर चलाया तो इसका टुकड़ा जो है, इसका बीज चारों तरफ फैलने की वजह से मैंने सौ डेढ़ सौ हो गए, उसी का मैंने वो भी ध्यान नहीं दिया। फिर मैंने जोतवाया, हर चलवाया और रोटोवीटर से, तो ये पूरे खेत में आज फैल चुकी है। इसका नतीजा आप देख रहे हैं दोस्तों। उसका बाद इसका ऊपर में मैं सोचने शुरू कर दिए कि ये जड़ motha जड़ से कैसे ख़त्म किया जाए। ये तो पूरे खेत में मेरा फैल चुके हैं, दस बीघा ज़मीन है, दस बीघा में पूरे तरह से फैल चुके हैं। तो मैं बंगाल गया तो वहाँ पे जाने के बाद देखा, वहाँ पे कई किसानों से मैंने बातचीत किया तो उन्होंने कई दवाई बताए, तो दवाई से फिफ्टी परसेंट ही मैंने छुटकारा पाया। लेकिन दोस्तों फिर देखा तो फिर उसका डबल तिबल, तो इससे मैं पूरी तरह से परेशान हो गई। होने के बाद अपन व्यक्ति मेरा दोस्त है, वो बोला कि यार मैं यूपी से हूँ, मेरे पूरे खेतों में जो है कि ये फैल चुके थे, तो एक ऐसा ट्रिक बताया जो कि आपको समक्ष रखने वाला हूँ दोस्तों। तो ये ट्रिक अपनाएंगे तो एकदम पक्का है कि आप अपने खेतों से motha को जड़ से ख़त्म कर सकते हैं। हंड्रेड परसेंट आपके साथ में मैं दावा से के साथ कह सकता हूँ कि हंड्रेड परसेंट इसका जड़ से सफाया कर पाएंगे दोस्तों। तो वीडियो पर बने रहेंगे, पूरी तरह जानकारी पाने के लिए मेरे वीडियो को पूरे देखने होंगे दोस्तों, तो ही आपको पूरी जानकारी प्राप्त होंगे। तो दोस्तों आप जो पाँच या दस दिनों के अंदर में खेती करना चाहते हैं तुरंत, तो आप देख सकते हैं कि कल्टीवेटर जो होते हैं या फिर पुलाव से आप उसको चलवा के मट्टी को कलट दे, कलट देंगे तो फिर आपको जो बीज है, बीज को सूख जाएंगे गर्मियों के दिनों में। उसके बाद दो चार या पाँच दस दिनों के अंदर में आप उसका अंदर में कुछ लगा सकते हैं इस प्रकार से। देखिए मैंने नेनुआ लगा रखे हैं जो कि इसको पुलाव से कलटवा दिए थे मट्टी, तो बीज सूख चुके हैं, लेकिन पूरी तरह से ये motha गया नहीं है दोस्तों। ये आप देख सकते हैं कहीं कहीं motha का निकलना शुरू हो चुका है motha. तो इस प्रकार से ये पूरी तरह से ख़त्म नहीं कर सकते दोस्तों। देख, आप देख सकते हैं दोस्तों कि मैंने तो पुलाव से हल चलवाया था, मट्टी को पूरा पलट दिए थे और बीज सूख भी चुके हैं, बहुत से बीज नज़र आ रहे हैं जो सूख चुके हैं, लेकिन इससे कहीं ख़त्म नहीं होते हैं दोस्तों। जो मट्टी के अंदर में जिसका बीज रह जाता है वो दोबारा निकलने का कोशिश में रहता है। तो इस प्रकार से अभी कुछ दिनों का, दस दिनों के अंदर में देखेंगे कि अगर इसको मैं खुरपी से या कोई फावड़ा से नहीं निकलवाया तो फिर से ये इसका प्रकोप बढ़ जाएगा। नेनुआ जो है फिफ्टी परसेंट नष्ट कर चुका होगा। इसके लिए मैंने मचान का व्यवस्था कर रखे है दोस्तों। इसीलिए मैं बताना चाहूँगा कि आपको यदि जड़ से ख़त्म करना है तो ये मैंने खेत को छोड़ रखे इसको जड़ से ख़त्म करने के लिए इसके अंदर में मैं केमिकल को प्रयोग करूँगा और आपको वीडियो के साथ भी दिखाऊँगा। तो फ़िलहाल आपका वही ट्रिक तो बताने जा रहा हूँ दोस्तों। तो दोस्तों, मैं ये वीडियो उन किसान भाइयों के लिए बनाने जा रहा हूँ जो कि अगले वीडियो में जो मैंने नेनुआ के ऊपर में जो बनाए थे, बरबट्टी के ऊपर बनाए थे, उसमें कमेंट किए थे वो वीडियो के बाद कि भैया आप जो है motha को नष्ट करने का कुछ उपाय बतावें। उसी के लिए मैंने ये वीडियो आपके समक्ष लेके आया हूँ। तो दोस्तों, वो दवाई है धानुका कंपनी का सेम्प्रा,
सेम्प्रा ने किया motha का कांटों से सफाया, किसानों का किस्मत चमकाया।
जो कि दो सौ साठ रुपये में साढ़े तीन ग्राम मिलते हैं दोस्तों। तो पंद्रह लीटर का जो पंप है उसमें आपका छः ग्राम दे के इसका स्प्रे करना है। तो सिर्फ वही देने से नहीं होता है दोस्तों, उसके अंदर में कुछ और केमिकल मैं बताना चाहूँगा। वो तो आप यूट्यूब सर्च करोगे या कहीं से भी आपको ये दवाई का नाम मिल जाएगा, जड़ से ख़त्मा। लेकिन ऐसा नहीं होता है, जड़ से ख़त्म नहीं होंगे दोस्तों, क्योंकि ये पहले पत्ता पीले होंगे, उसका बाद इसका जड़ जाते जाते जो दवाई का असर ख़त्म हो जाता है दोस्तों। फिर मेन ब्रांच और जड़ तो रह जाते हैं, फिर आपको मट्टी कल्टिएगा, फिर उसका अंदर में बीज जाएगा, फिर जर्मिनेशन होगा, फिर आप बोलेंगे कि ये KisaanTube वाले ने धोखाधड़ी या वीडियो बना दिया जो कि ये दवाई बताया तो वो काम नहीं किया। तो इसी के लिए मैं बताना चाहूँगा दोस्तों कि sempra dhanuka कंपनी का जो है उसके साथ में कुछ और मिक्स करने के लिए मैं बता रहा हूँ। सौ ग्राम यूरिया ले लेंगे दोस्तों और सौ ग्राम नमक उसका साथ में मिक्स करके, और पंद्रह लीटर का जो पंप है दोस्तों, पंद्रह लीटर हो या सोलह लीटर का जो भी आपके पास में पंप हो, तो उसके अंदर में मिक्स करके इसका छिड़काव करेंगे। पूरी तरह से भींगा भींगा के मारेंगे दोस्तों। जो आपका पंप है, पंप के अंदर में पानी डला रहा और यूरिया है सौ ग्राम और नमक मैंने इसलिए बोला कि यूरिया और पानी मिल के उसका जड़ के अंदर में जाने के बाद जड़ जो है उसका ऊपर की तरफ में उसके जड़ें निकलती है यूरिया लेने के लिए, नाइट्रोजन के लिए, और वो आएगी और नमक और सेम्परा का असर जो उसको धाई से करेंगे तो लाठी का काम करेंगे दोस्तों। वो ऊपर आएंगे तो वो लाठी का काम करेंगे, उसके मार मार के चीत कर देंगे दोस्तों। तो इसलिए मैं बताया कि यूरिया और पानी उसको जो रामबाण का दवा का काम करेगी, जो हरहरा के ऊपर में आएंगे, और ये जो मेरे दो केमिकल्स और नमक दोनों मिल के लाठी का काम करेंगे, जो एक झटके में उसको मार मार के मार मार के परास्त कर देंगे। इसलिए मैंने ये रामबाण दवाई आपको बताया। पता चलेगा सात आठ दिनों के बाद ये सूखनी शुरू हो जाती है, पीली पड़नी शुरू हो जाती है। अगर इसे टानोगे दोस्तों तो यह जड़ से कबड़ जाएगी। तो ये पहले पीली होंगी सात आठ दिनों के बाद। आप सोचेंगे कि मार दिया मैंने मैंने तेल का स्प्रे कर दिया और तीन चार दिनों में तो कुछ उसका असर ही नहीं है, ऐसा बिल्कुल ना सोचे। इसको जो है पहले ये पीला पड़ेंगे, उसके बाद पंद्रह से बीस दिन जात जाते इसका जड़ तक पहुंच जाएगा। इसका main branch, second branch, third branch और जितने भी ब्रांचेस है सारे ब्रांच को ख़त्म कर देंगे। जितना भी बीज है वो अंदर ही अंदर में गल जाएंगे दोस्तों, बिल्कुल आपको जड़ से ख़त्म होगा। ये मेरा दावा है, ये दवाई बिल्कुल आपको कारगर साबित होने वाली है दोस्तों। ये स्प्रे करने से पहले एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा कि उस जिस खेत में आप स्प्रे करोगे उस खेत को पहले दो दिन पहले उसको अच्छी तरह से पानी से सिंचाई कर दे। सिंचाई करने के बाद जब देखे कि उसमें मैं चल सकता हूँ और पूरा भरपूर मात्रा में उसमें नमी हो तो ही मारेंगे। सूखी खेत में मारने से कोई फायदा नहीं होगा, फिर ऊपर का ऊपर का पत्ता ही जल के रह जाएंगे, फिर अंदर का जड़ें नहीं जाएंगी। इसको जो है आपको स्प्रे करना है उससे पहले जिस प्रकार से ये मट्टी अभी गीली पड़ी है, मैं देखिए दोस्तों मैं सिंचाई कर रखे हैं, ये मट्टी पूरी तरह से गीली है। आप देखिए दोस्तों एकदम गीली पड़ी है, जो कि इसके अंदर में चलने से पैर धंस रहा है। ये देखे ये पैर धंस रहा है दोस्तों। इसमें मैं आज शाम को ही इसे स्प्रे कर दूंगा और आपको सूखते सूखते ये वीडियो तो आपके लिए छोड़ना जरूरी है दोस्तों। इसको सूखने और ख़त्म होने तक पता चलेगा कि मैं वीडियो आपको दवाई के साथ बनाऊंगा, तो ऐसा नहीं है, मैं बता रहा हूँ जो ट्रिक उसे अपनाए, बिल्कुल आपको कारगर साबित होंगे। आप मेरे वीडियो को पार्ट बाई पार्ट के लिए मैं नहीं बना रहा हूँ, बस आपको दवाई बताने के लिए बना रहा हूँ और कारगर साबित होंगे। अभी जो मैं वीडियो बनाऊंगा तो फिर ये दो तीन दिन के वेट करूंगा मैं, फिर आपको जो है कि सा, सात दिनों के बाद ये पत्ते दिखाऊंगा, फिर पंद्रह दिन के बाद ये जड़ें दिखाऊंगा। उतना समय मेरे पास नहीं है दोस्तों, सिर्फ मैं दवाई बता रहा हूँ, आप यूज़ करें। एकदम हंड्रेड परसेंट कारगर दवाई है दोस्तों, जो मैं बताया एकदम बिल्कुल सटीक बताया है, आपको बिल्कुल कारगर होगा। तो दोस्तों मैं ये बताना चाहूँगा कि ये दवाई केमिकल से दोस्तों, ये केमिकल हमारे मट्टी के लिए बहुत ही खतरनाक साबित होते हैं। तो दोस्तों एक चीज़ ध्यान रखें, एक बार यदि आप दवाई मार चुके हैं, यदि दो चार पीस अगर पाँच पीस कहीं से बहाव में, पानी का बहाव से यदि खेतों में आ जाए और दो चार पीस या पाँच पीस दस पीस अगर यदि उग जाए दोस्तों, तो उसे जो है खुरपी या फावड़ा से निकाल फेंके और नहीं तो हाथ से उखाड़ दे, उसको बढ़ने ना दे, जड़ से ही उखाड़े दोस्तों। छः इंची सात इंची तक गड्ढा करके उसको उखाड़ दे ताकि वो जड़ से निकल जाए। और ज़्यादा तो रहेंगे नहीं, वो दस पीस या पंद्रह पीस आपको कहीं कहीं एक दुकान नजर आएंगे। अगर आप छोड़ देंगे दोस्तों तो वे बढ़ते बढ़ते पूरा अपना गोष्ठी परिवार लेके आपका खेतों में खाने के लिए हाजिर हो जाएगा। तो दोस्तों मैं ये बताना चाहूँगा, ये जो मैंने दवाई बताया, मैं स, स, हर समय बोलता हूँ कि मैं प्योर ऑर्गेनिक के ऊपर मैं खेती बन करता हूँ दोस्तों, लेकिन मजबूर होकर केमिकल्स के बारे में बता रहा हूँ, जो कि केमिकल नहीं देने थे, फिर भी मैं क्या करूँ, ये motha ऐसा चीज़ है, ये किसानों का दुश्मन है, कैंसर है दोस्तों। इसको जड़ से हटाने के लिए तो हमको आयुर्वेदिक छोड़ के एलोपैथिक में जाना ही पड़ेगा, कोई उपाय नहीं है, कोई चारा नहीं है। तो इसीलिए मैं बताना चाहूँगा ये बहुत ही खतरनाक केमिकल्स है दोस्तों, जो मट्टी के अंदर में जाने के बाद एक महीना तक आप बिल्कुल इसको जो है इसमें चाष नहीं कर सकते हो दोस्तों। एक महीना के बाद उसका साइड इफेक्ट ख़त्म होने के बाद ही मैं बोलूँगा कि उसमें कुछ भी लगाएंगे, वो भी वो भी चूना छींटने के बाद। जब ये motha का प्रकोप ख़त्म हो जाए तो उसको हल चला के मट्टी को जलने के लिए छोड़ दे दोस्तों, या बरसात होने दे। उसका बाद फिर अगर आपको मट्टी भुरभुरी टाइप का हो जाए तो उसमें हल चलवाएं और चूने का इस्तेमाल करें। एक बोरा चूना आप जो है तीन बीघा का अंदर में एक बोरा चूना ला के आप इसका छिड़काव कर सकते हो दोस्तों, जिससे पीएच मान आपका बरकरार हो जाएंगे। पीएच मान यदि आपका बरकरार हो जाए तो अंगी फंगी जो भी है दोस्तों, वो बांझापन ये सब जो बीमारियां हैं दूर होते आपको नजर आएंगे। फिर आप कहेंगे कि भाई तो पहले से बहुत अच्छी उपज हुई है, motha के कारण नहीं होती थी। ऐसा नहीं है दोस्तों, motha में तो जहर होता ही है, प्लस आपको जो है motha के चलते फंगी मंगी जितना दुनिया भर का कीटाणु जो है इसका अंदर में प्रकोप देने के लिए तैयार रहते हैं दोस्तों। यही चीज़ मैं बताना चाहूँगा, आप इस्तेमाल करें और एक दो बार इस्तेमाल करें दोस्तों। आपसे हाथ जोड़ के विनम्र निवेदन है कि इसे बार बार इस्तेमाल ना करें। बार बार इस्तेमाल करने से आपका मट्टी खराब हो जाने से फिर दोस्तों आपको लैब में मट्टी को जांच करने के लिए भेजने पड़ेगा कि क्या दिक्कत है क्या नहीं दिक्कत है। तो यही चीज़ मैं बताना चाहूँगा, एक एक बार यूज करें, दोबारा यूज उस खेतों में जल्दी ना करें दोस्तों, ना ही के बराबर करें। अगर कर देंगे तो दोस्तों फिर आपको जो है परेशानियां बढ़ जाएगी, फिर आप कहेंगे केमिकल से मेरा ज़मीन ख़राब हो गया दोस्तों। तो एक महीने के बाद ही लगावेंगे, कोई भी फसल लगाएंगे तो ये केमिकल देने के कुछ दिनों का, एक महीने के बाद, बीस पच्चीस दिन या एक महीने के बाद ही उसमें कोई भी चीज़ दे। चलते चलते वीडियो में एक बार मैं आपसे कहना चाहूँगा ये गर्मी के बारे में कि इस साल तो इतनी ही भीषण गर्मी का प्रकोप झेलने पड़ रहा है हम किसानों को भी और आम जनता को भी। तो ऐसा है कि ये जो वृक्ष का कटाई होते जा रही है और शहर का शहर बढ़ते जा रहा है दोस्तों, तो मैं चाहूँगा हम किसान एक आज ये संकल्प लें कि कम से कम नहीं पर के पाँच पेड़ या आम का लगाए या कोई भी चीज़ का कोई ऐसा वृक्ष लगाए जिसका छाया हमें मिल सके और दूषित हवा को शुद्ध कर सके। तो चलिए आज ये प्रण लेते हैं हम सब मिल के कि हर साल पाँच या छः या सात जितना हो सके संभव आप वृक्ष का वृक्षारोपण करें दोस्तों। वृक्ष ही जिंदगी है हमारे, हमारे पर्यावरण का रक्षा करने के लिए वृक्ष ही सामने आते हैं, पानी होते हैं और मौसम को बदलाव करते हैं वृक्ष के वजह से ही होते हैं दोस्तों। तो चलिए अब वीडियो को विराम देते हैं और इसी के साथ फिर मिलते हैं नए वीडियो में नए ट्रिक के साथ में दोस्तों। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान।